मैं हूँ आयुशमौ और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 11 में हंगामों कदर और लगतार जारी है इस हफते की नॉमिनेशन प्रक्रिया में शो का सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिला जहां कंटेस्टेंस को दोस्ती और दुश्मनी भुला कर इमानदारी से अपनी रांकिंग तै करनी है बिग बॉस ने नॉमिनेशन प्रक्रिया में ट्विस्ट लाते हुए कंटेस्टेंस को इस बात की जानकारी नहीं दी इस दोरान पुनीश शर्मा ने बाकी सदस्यों को कन्विन्स करा कि सेलिब्रिटी के मुकाबले कॉमनल्स का प्रदर्शन शो में अच्छा रहा है पुनीश के इस बात से सभी सहमत हुए और उन्होंने अकाश को नमबर वन स्पॉट पर रखा जबकि पुनीश नमबर दो पर थे इसके बाद लव, शिल्पा, हिना और विकास को रखा गया घरवालों की ये रांकिंग तै होते ही बिग बॉस ने ट्विस्ट लाते हुए कहा कि अकाश और पुनीश को छोड़ कर बागी सभी सदस से घर से बेगर होने के लिए नॉमिनेटेड है ये सुनते ही विकास, हिना और शिल्पा काफी दुखी दिखाई दिये इस दौरान तीनों आपस में बात करते हैं कि उनसे बहुत बड़ी गल्ती हो गई और उन्हें अपने हक के लिए लड़ना चाहिए था विकास कहते हैं कि फिनाले के इतने पास आकर उन्होंने ये बेवकूफी कर दी है जो आगे नहीं होनी चाहिए विकास आगे कहते हैं कि उनके हिसाब से शिल्पा, हिना, अकाश और वो खुद को फाइनल्स में देखते हैं हिना और शिल्पा भी विकास की बातों से सहमत थी वहीं वोटिंग लाइन्स बंद होने की वज़े से ये साफ हो गया है कि इस हफते या तो कोई घर से बाहर नहीं होगा या फिर बिग बॉस इस बात का फैसला करेंगे कि शिल्पा विकास हिना और लव में से किस कंटेस्टिन की घर से छुट्टी होगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलेविशन और बॉलिवुद की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे ये फिल्मी बीट